नमस्कार and welcome you all to drx mentor. मैं हूं डॉक्टर जयंत। यदि आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देखे होंगे तो आपको एक टॉपिक बहुत ज़्यादा मिला होगा, जैसे कि एक्टिव मेटाबोलाइट के बारे में पूछा जाता है, चाहे वो आपका railway pharmacist का एग्जाम हो, ईएसआईसी का हो या सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी भी इंस्टीट्यूट का फार्मासिस्ट का क्वेश्चन पेपर हो, या फिर आपके स्टेट गवर्नमेंट के जो फार्मासिस्ट के एग्जाम होते हैं उनके यदि क्वेश्चन पेपर आपने देखे होंगे तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक में आपको मिलेगा जो drug after metabolising active metabolite में कन्वर्ट होते हैं। तो इसकी सिर्फ दो ही टेबल हैं, यदि आपने वो याद कर ली या फिर उनको आपने देख लिया तो आपके एक्टिव मेटाबोलाइट से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो कवर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपको फार्मेसी से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहेगी। और additionally you can also join our channel, जहाँ पर आपको मिलने वाले हैं प्रीवियस ईयर के railway pharmacist के क्वेश्चन पेपर, ईएसआईसी के, स्टेट गवर्नमेंट के फार्मासिस्ट के क्वेश्चन पेपर, और आपको जो मेरे द्वारा एमसीक्यू सॉल्व कराए जाते हैं उनकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। प्लस आपको जो भी जैसे कि स्टडी मटेरियल होता है, जो पीडीएफ्स वगैरह हैं वो भी आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यदि आपको यदि फ्री में प्रिपरेशन करना है, जैसे कई लोगों का होता है कि मुझे सिर्फ फ्री में ही प्रिपरेशन करना है, एमसीक्यूज़ का प्रॉब्लम होता है कि एमसीक्यूज़ कहाँ से सॉल्व करें, तो आप हमारे कम्युनिटी सेक्शन को विजिट कर सकते हैं, या फिर मैक्सिमम जो बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो कि आपके railway pharmacist या फार्मेसी से रिलेटेड सब्जेक्ट पे वीडियो बनाते हैं, उनकी कम्युनिटी सेक्शन को विजिट करिएगा। वहाँ पर आपको मिलेंगे बहुत सारे एमसीक्यूज। मैंने ही already 500 question, more than 500 question upload कर चुका हूँ, जो कि ऑलरेडी प्रीवियस ईयर के फार्मासिस्ट के क्वेश्चन पेपर में पूछे जा चुके हैं, तो वो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। डेली यदि आप 20 से 50 एमसीक्यू भी अटेम्प्ट करते हैं तो ये आपके लिए इनफ होगा। लगभग 500 एमसीक्यूज हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं कहता हूँ कि आपको जरूर अटेम्प्ट करना चाहिए। जो भी पूछते हैं कि एमसीक्यूज कहाँ से अटेम्प्ट करें, तो आप कम्युनिटी सेक्शन को विजिट करिए, सभी यूट्यूबर्स के जो भी फार्मेसी से रिलेटेड क्वेश्चन बन, वीडियो बनाते हैं, जैसे मैं ऑलरेडी 500 अपलोड कर चुका हूं, तो वो जाके आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले मैं आपसे एज वेली एक क्वेश्चन पूछूंगा जो कि ऑलरेडी एक मेटाबोलाइट से रिलेटेड है और एम्स वगैरह फार्मासिस्ट में, ठीक है, और हमारे जो जी पेट हो गया, फार्मासिस्ट का एग्जाम होते हैं, उनमें कई बार पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर करना है आपको। क्वेश्चन है canrenone is a metabolite of, canrenone किसका मेटाबोलाइट है? आपके ऑप्शंस हैं ampicillin, B spironolactone, C furosemide, D acetazolamide. तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है और आप डिटेल में आंसर कमेंट करिएगा कि जो कैनरेनोन है उसका यूज़ क्या होता है, ठीक है, और उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है। यदि आप डिटेल में कमेंट करेंगे तो मैं उसको पिन कर दूंगा, सो that other other YouTuber जो व्यूअर्स हैं यदि वो देखना चाहते हैं उस आंसर को, उसको देखेंगे तो कम से कम उनका एक टॉपिक सा कवर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, जैसा कि आपको पता है कि जैसे ही हम कोई ड्रग एडमिनिस्ट्रेट करते हैं तो वो एब्जॉर्ब होती है, एब्जॉर्ब होने के बाद पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होती है और लिवर के पास जाती है। तो लिवर का रोल क्या होता है कि जो ड्रग है उसको मेटाबोलाइज करना, मेटाबोलाइज होकर मैक्सिमम टाइम क्या होता है कि आपकी जो ड्रग है उसको मेटाबोलाइज होने के बाद मेटाबोलाइज होने के बाद उसका जो एक्शन है वो टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है। बट कई बार क्या होता है कि आपकी जो ड्रग होती है वो आफ्टर मेटाबोलाइज एक एक्टिव मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होती है, उसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, जो कि आपको याद रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्टिव ड्रग के बारे में बताया गया और उसके एक्टिव मेटाबोलाइट के बारे में इस पीडीएफ में बताया गया। तो कई बार ये पूछा जाता है, जैसे कि क्लोरल हाइड्रेट की बात करें तो क्लोरल हाइड्रेट का जो एक्टिव मेटाबोलाइट होता है ट्राइक्लोरो इथेनॉल होता है, मॉर्फिन हो गया, मॉर्फिन होता है मॉर्फिन सिक्स ग्लूकोरोनॉइड हो गया, सेफोटैक्सिम हो गया तो डैश एसिटाइल सेफोटैक्सिम हो गया इसका मेटाबोलाइट, एलोप्यूरिनॉल हो गया तो एलोजेंथिन हो गया, प्रोकेनामाइड तो एन एसिटाइल प्रोकेनामाइड हो गया, प्रीमो प्रीमिडोन हो गया तो फिनोबार्बिटोन या फिर फिनाइल इथाइल मेलोनामाइड। तो ये पूछा जा सकता है। देखिए कई बार क्या होते हैं जो अलग से होते हैं, जैसे प्रोकेनामाइड का होता है एन एसिटाइल प्रोकेनामाइड, तो इसमें कोई याद करने वाली कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जो पिरिमिडोन का है तो ये डिफरेंट है, इसका होता है फिनोबार्बिटोन, ठीक है, या फिर ये दे देंगे phenyl ethyl phenyl ethyl malonamide, तो ये पूछा जा सकता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जो अलग सा होता है जनरली उसी के बारे में पूछा जाता है। जो प्रोकेनामाइड ऑलरेडी उसमें भी लिखा हुआ है, ऑप्शन में भी मिलेगा तो कोई भी अटेम्प्ट कर सकता है। जैसे डाइजीपाम हो गया, डाइजीपाम का ऑक्साजेपाम होता है, ये पूछने लायक है, ठीक है। डैश मिथाइल डाइजीपाम ये जनरली नहीं पूछा जाएगा। डिजिटॉक्सिन का होता है डिजॉक्सिन होता है, ठीक है। एमिटिप इमिप्रामाइन का होता है डैश इमिप्रामिन, एमिट्रिप्टाइलिन का नॉर्ट्रिप्टाइलिन, तो ये सिंपल होते हैं। कोडीन का मॉर्फिन होता है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। स्पाइरोनोलैक्टोन का होता है कैंडिनॉन, जो कि ऑलरेडी मैंने अभी प्रीवियस में क्वेश्चन पूछा था, उसका होता है स्पाइरोनोलैक्टोन का ये एक्टिव मेटाबोलाइट होता है। लोसार्टान का होता है ई थर्टी वन सेवेंटी फोर, ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट है, इसमें कोई भी ड्रग का नेम नहीं है, तो ये पूछा जा सकता है। स्पाइरोनोलैक्टोन का ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो ये आप याद रखिएगा कोडीन के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट होती है कुछ ड्रग आपकी प्रो ड्रग होती हैं। हाँ, यहाँ पर एक और आप याद रखिएगा फेक्सोफेनाडीन, जो मैंने वहाँ पे मिस कर दिया है। फेक्सोफेनाडीन जो मेजर मेटाबोलाइट है टर्फेनाडीन का, तो ये आपको याद रखना है, ये कई बार पूछा जा चुका है। अब प्रोड्रग के बारे में पूछा जाता है कि जो प्रोड्रग होती है उसका एक्टिव फॉर्म कौन सा होता है। <coughs> लीवोडोपा, लीवोडोपा का होता है डोपामिन हो गया, इनालाप्रिल का होता है इनालाप्रिलाट, ये पूछा जा चुका है। इनाला इनमें से पूछा जाता है कि which one of the following is a prodrug, तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अल्फा मिथाइल डोपा इसका होता है अल्फा मिथाइल मिथाइल नॉरएपिनेफ्रिन, डीपी वेरिन का होता है एपी नेफ्रिन होता है, सुलिंडेक का होता है सल्फाइड मेटाबोलाइट, प्रोग्वानिल का होता है साइक्लोग्वानिल, प्रिडनिसोन का होता है प्रिडनिसोलोन होता है, बेकाम्पिसिलिन का एम्पिसिलिन होता है। हाँ, इसके बारे में पूछा जा चुका है कि एम्पिसिलिन का एक्टिव मेटाबोलाइट जो एक्टिव फॉर्म बेकाम्पिसिलिन का एक्टिव फॉर्म कौन सा होता है। सल्फासैलाजीन इसके बारे में पूछा जा चुका है, five amino sulfa salicylic acid, ठीक है। इसका यदि आपको पता है तो कमेंट करके बताइएगा कि इसको किस डिसीज़ में जनरली यूज़ किया जाता है। साइक्लोफॉस्फामाइड का होता है एल्डोफॉस्फामाइड, मस्टर्ड एक्रोलिन, तो इसके बारे में पूछा जाता है कि साइक्लोफॉस्फामाइड जो ड्रग है उसका एक्टिव मेटाबोलाइट कौन सा होता है। और मैक्सिमम टाइम इसका पूछा जाता है कि इसकी जो टॉक्सिटी होती है यूरिनरी सिस्टाइटिस, ठीक है, तो उसको ट्रीट करने के लिए कौन सी ड्रग दी जाती है, यदि आपको पता है तो कमेंट करिएगा।
फ्लूरोयूरेसिल के बारे में पूछा जाता है, फ्लूरोयूरिडीन और मोनोफॉस्फेट, मरकेप्टोप्यूरिन, मिथाइल मरकेप्टोप्यूरिन, राइबोन्यूक्लियोटाइड होता है, एसाइक्लोविर का होता है एसाइक्लोविर ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो जो डिफरेंट है उनको आपको देखना है, जैसे बेकाम्पिसिलिन तो इसका होता है ampicillin, sulfasalazine, five amino salicylic acid, तो इनके बारे में जनरली पूछा जाता है, ये आपको याद रखने हैं। ये सिंपल से होते हैं, यदि आप मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, यदि आपको याद हैं तो आप इसको अटेम्प्ट ईजिली कर पाएंगे। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए। Thank you, नमस्कार।